Hey guys, welcome to agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, आज हम ग्राउंड कवर प्लांट्स और indoor and outdoor potted plants, उनके टाइप्स, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, करेक्टराइजेशन, यहाँ पर सब कुछ जानेंगे यहाँ पर। तो लेक्चर शुरू करने से पहले गाइस, अगर आपने टेलीग्राम पे अगर मेरे को फॉलो नहीं किया है तो मेक श्योर आप टेलीग्राम चैनल पे जाइए, Agriculture IQ ऑफिशियल यहाँ पर सर्च करिए, मेरा चैनल आपको मिलेगा यहाँ पर इस नाम से, और ये आपका आइकन है, लोगो है। तो मेक श्योर आप वहाँ पे फॉलो करिए मेरे को, क्योंकि वहाँ पे मैं पीडीएफ डे टू डे यहाँ पर जो हर वीडियो की है वो वहाँ पे देता हूँ। और यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए जो हमने स्टार्ट किया है यहाँ पर इंग्लिश, रीजनिंग और एप्टीट्यूड के, तो डेली वहाँ पे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जिससे कि आपकी रेगुलर जो प्रैक्टिस है वो बनी रहे। तो आज का लेक्चर जल्दी से शुरू करते हैं। तो ground cover plants basically perennial plants होते हैं, जो कि मिनिमम जिन्हें मेंटेनेंस चाहिए रहती है, और जनरली जो कि सब्स्टिट्यूट होते हैं लॉन ग्रास के। लॉन ग्रास जैसे कि आपको पता है कि अगर जैसे आपने स्कूल या कॉलेजेस में देखे होंगे कि बहुत बड़े-बड़े जो प्लांट्स रहते हैं उनके बीच में एक जो गार्डन टाइप का रहता है उसमें लॉन ग्रासेस रहती है। तो जनरली सब्स्टिट्यूट के रूप में यहाँ पर ग्राउंड कवर प्लांट्स रहते हैं, क्योंकि लॉन ग्रास में बहुत ही ज़्यादा मेंटेनेंस चाहिए रहती है और यहाँ पर जो एक्सपेंसिव है तो उसको दूर करने के लिए यहाँ पर ग्राउंड कवर प्लांट्स बेसिकली लगाए जाते हैं। आपको I hope आपको बात समझ में आ रही होगी। पर ऑन द अदर हैंड यहाँ पर देखिए, area planted with ground cover plants other than lawn grasses can not be utilize as an outdoor living, क्योंकि जो लॉन ग्रास का जो यहाँ पर जो पर्पस है वो वहाँ यहाँ पे ग्राउंड कवर प्लांट्स हर तरीके से उसको यह वहाँ पे जो एप्लीकेबल है हर तरीके से नहीं कर पाती, क्योंकि जो मेन जो लॉन ग्रास का जो अनुभव है वो लॉन ग्रास में ही आएगा, ग्राउंड कवर प्लांट्स में नहीं। ये सिर्फ हम एज अ सब्स्टिट्यूट यूज़ कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्राउंड कवर प्लांट्स। तो नेक्स्ट हम देखते हैं, through ground cover gardening the largest area can be tended with the least labour and cost. जैसे कि मैंने आपको बताया कि लॉन ग्रास जो है बहुत ही एक्सपेंसिव है और उसका जो अल्टरनेट है कवर ग्राउंड कवर प्लांट, तो उसका बहुत ही लीस्ट लेबर है और कॉस्ट भी बहुत कम होती है। Bedding plants also help in covering the ground and they are often grow on a large scale. Large scale में भी ग्रो हो सकते हैं। These bedding plants are grown mainly for colour and are not considered true ground cover plant. Ground cover plants are perennial, जैसे कि मैंने बताया पेरिनियल है, हार्डी हैं, और यहाँ पर जो क्वालिटी है वो ग्राउंड को कवर करने की वो डेंसिटी जो घनत्व है उसमें बहुत ज़्यादा होता है। They retain their branches down to the ground doing their own ground cover. जो उनकी ब्रांचेस है एज अ क्लाइंबिंग स्ट्रक्चर जो शो करती है तो उससे बहुत ही डेंस यहाँ पर जो ग्राउंड कवर है वो बहुत ही जल्दी हो जाता है और बहुत ही डेंस एरिया में हो जाता है। तो इस तरीके से आप ग्राउंड कवर प्लांट्स को समझ गए होंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर जो ग्राउंड कवर प्लांट्स है वो सप्रेस कर देते हैं वीड, जो खरपतवार है उनको बहुत ही ज़्यादा सप्रेस कर देते हैं, जिससे कि जो ग्राउंड कवर प्लांट्स है वो ही न्यूट्रिशन ज़्यादा लेते हैं और वीड्स लगभग लगभग मर जाते हैं। कंजर्व मॉइस्चर करते हैं यहाँ पर, जो फर्टिलिटी ऑफ सॉइल है वो भी बढ़ाते हैं। They make a colourful display of flowers and foliage in different months of the year. These plants provide different level of height in the garden and diverse greenery over a vast stretch of land. Large areas in public parks and similar places can be beautified with less maintenance cost through these group of plants. तो यहाँ पर जो गाइज आप देख सकते हैं पब्लिक पार्क्स में और जो प्लेसेस हैं रिक्रिएशनल जो एक्टिविटीज़ जिन प्लेस में होती है तो वहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पर इनका यूज़ होता है ताकि जो लॉन का जो खर्चा है वो इससे यहाँ पर दूर हो जाए। तो नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर जो ग्राउंड कवर प्लांट्स हैं ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में कौन कौन से हैं। ये इंपॉर्टेंट है गाइस क्योंकि एग्जांपल के थ्रू यहाँ पर सीधे सीधे क्वेश्चन आ सकता है कि जैसे कि आप मान लीजिए एसल्फा लिन किस फैमिली से बिलोंग करता है या फिर किस ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल या टेम्परेट में, तो इस तरीके से सवाल आने यहाँ पर लाजमी है। तो जल्दी से देख लेते हैं कुछ स्पीसीज है यहाँ पर। देखिए जो रेड कलर में वो यहाँ पर स्पीसीज है और उसके अंदर के जो थोड़े बहुत अंदर जो प्लांट्स है वो भी हम देखेंगे। तो पहला है यहाँ पर ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल में यहाँ पर एसेल्फा लिन यूफोरेसी फैमिली से यहाँ पर बिलोंग करता है। तो अंदर है इसके यहाँ पर एसेल्फा गॉडसेफना। यहाँ पर जो कॉपर लीफ है यहाँ पर लीफ जो इलिप्टिकल ओवेट ओवेट टाइप की है generally ovate. Bronze green green colour की है, मॉटल्ड विद कॉपर रेड और पर्पल डिफ्रेंशिएट करता है यहाँ पर colour. This shrub grow to a height of दो से तीन मीटर यहाँ पर हाइट की रहती है। The cultivars are macrophylla, marginata, Hamiltonia, musica and ovata, ये जनरली वेराइटीज़ है। नेक्स्ट है आपका Acalypha Hamiltonia. Leaves are drooping with narrow white margin. Generally margin यहाँ पर वाइट तरह के यहाँ पर मार्जिन रहते हैं लीव्स में, तो एसेल्फा हैमिल्टोनिया। नेक्स्ट है आपका एस एसेल्फा इलिस्ट्रिस। लीव्स यहाँ पर जो बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, ब्लॉस्ड होती है यहाँ पर, कॉपर कॉपर ब्राउनिश कलर की और क्रिम्सन कलर की। नेक्स्ट है आपका Acalypha marginata. Leaves are serrate, margin cream and pink, pink colour की जनरली होती है, गुलाबी कलर की। नेक्स्ट है आपका Acalypha sanderi, red cat tail, fox tail भी इसे कहा जाता है। डार्क क्रिम्सन कलर्स होते हैं, पेंडुलन्स टेल और catkin. The leaves are broadly ovate, ओवेट होते हैं यहाँ पर, थोड़ी मोटे आकार की यहाँ पर थोड़ी लीफ होती है और जनरली ग्रीन होती है। The shrubs grow to a height of two metre, जो ये हाइट है इसकी दो मीटर तक रहती है। नेक्स्ट है आपका एलामेंडा लीन, एपोसिनेसी यहाँ पर फैमिली है, इसके अंदर है एलामेंडा परप्यूरा। फ्लावर्स बहुत ही प्रीटी होते हैं यहाँ पर, रेडिश से पर्पल की तरफ यहाँ पर डाइवर्स करते हैं। स्कैंडेड श्रब है, यानी कि थोड़ी यहाँ पर जो खुशबू है बहुत ही अच्छी आती है। लीव्स जो है प्यूबिसेंट है, ऑब्लोंग और ओवेट, जैसे कि इस तरीके से यहाँ पर ओवेट, यहाँ पर पूरा गोल नहीं पर थोड़ा ओवल शेप का यहाँ पर जनरली आएगा। नेक्स्ट है आपका एंजेलिना हम्प एन, जो कि फैमिली है इसकी स्क्रोफुलरेसी। एंजेलिना ग्रैंडिफ्लोरा जनरली इसमें आता है। ड्वार्फ श्रब है यहाँ पर जो 45 सेंटीमीटर टॉल ही है, यहाँ पर जनरली छोटी है, जैसे कि हमने और देखे दो से तीन मीटर तक है, पर ये जनरली 45 सेंटीमीटर तक ही है, थोड़े ड्वार्फ है यहाँ पर। जो फ्लावर के केस में अगर हम देखेंगे तो पर्पल से वाइट से पर्पल और वाइट डिफरेंट वेराइटीज़ में आते हैं। नेक्स्ट है आपका एफिलेंड्रा एकेंथिसी, यहाँ पर फैमिली है एफेलेंड्रा क्रिस्टा है, ये भी ड्वार्फ श्रब है पर जनरली थोड़ा 90 सेंटीमीटर तक चली जाती है इन हाइट। जो लीव्स है वो ब्रॉडली ऑवेट है और 22 सेंटीमीटर लॉन्ग है। जो फ्लावर है इसका यहाँ पर ऑरेंज और स्कारलेट कलर का है, ये भी आपको याद रखना है। कुछ टेम्परेट रीजन के ग्राउंड कवर्स है वो भी हम देख लेते हैं। अजुगा लिन, लेबिएटी बुगलविड जिसे कहते हैं, अजुगा रेप्टांस, हार्डी पेनियल प्लांट है, 15 सेंटीमीटर यहाँ तक जनरली हाइट है, ब्लू वाइट और rose colour flower generally produce करते हैं। और ये जो रिप्रोड्यूस होते हैं वो जनरली रनर्स के थ्रू होते हैं और ये बहुत ही डिज़ायरेबल है ग्राउंड कवर क्रॉप के लिए। वेराइटीज़ हम यहाँ पर जनरली यहाँ पर लिखी है। नेक्स्ट है यहाँ पर एनाफिलिस डीसी कंपोस्टी इमूवेबल और एवरलास्टिंग होते हैं। एनाफिलिस न्यूबिगेरा गुड प्लांट है यहाँ पर, जो सनी स्पॉट के लिए, जो जो सनी जो रेज है यहाँ पर जो रीजन है उसके लिए बहुत ही अच्छा प्लांट है। रॉकरी के लिए यहाँ पर जो अगर बाउंड्री या बॉर्डर में अगर लगाने के लिए बहुत ही अच्छा है। हाइट इसकी जनरली थोड़े ड्वार्फ नेचर है, थर्टी सेंटीमीटर तक ही होता है। और जो प्लांट है यहाँ पर जो प्रोड्यूस करता है सिल्वर फॉलिएज और वाइट फ्लावर जनरली, और अगस्त से अक्टूबर तक ये जनरली रहता है। नेक्स्ट है इसमें कुछ वो देख लेंगे हम, आर्टिमिशिया लीन कंपोजिटी ओल्ड मैन। ये मैं आपको पीडीएफ जब आपको दूंगा तो पूरा आप जनरली आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर एस्टर लीन कंपोजिटी स्टारवुड जिसे कहते हैं, बार्बरिस लिन बारबेडेसी बारबरी। इनके नाम आपको बहुत ही जनरली याद याद रखने होंगे आपको, क्योंकि सवाल जैसे मैंने आपको कहा कि कैसे भी बन सकता है। और इसके अंदर थोड़ा जो पॉइंट्स है वो भी आप देख लीजिएगा, ये भी आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे Barbados Estenophylla. Free flowering plant है, एवरग्रीन है यहाँ पर। और जो जनरली जो फ्लावर है वो येलो कलर के हैं। हाइट यहाँ पर अप टू टू मीटर है।
जो वैरायटी है इसमें इरविन वो ड्वार्फ वैरायटी है जो सूटेबल होती है रॉक गार्डन और क्रीपिंग श्रबीज, और हाइट यहाँ पर 90 सेंटीमीटर जनरली रहती है। नेक्स्ट है आपका बार्बरिस वेरुलिसा, ये भी सेम यहाँ पर एवरग्रीन श्रब है जो कि हाइट अटेन करता है 90 सेंटीमीटर। लीव्स की अगर हम बात करें तो ओवेट है यहाँ पर, फैदरी है यहाँ पर, थोड़ा यहाँ पर मुलायम सी है, ग्लॉशियस बीनीथ है। जो फ्लावर्स है वो प्रोड्यूस करते हैं pair flowered by followed by violet purple fruit, violet purple fruit इसमें जनरली होता है। नेक्स्ट है आपका कैलुना सेलिस एरिसी, इसकी फैमिली है यहाँ पर। हार्डी एवरग्रीन फ्लावरिंग श्रब है गाइस यहाँ पर, और 68 सेंटीमीटर यहाँ पर टॉल है। ये प्रोड्यूस करती है purple flowers during late summer. यहाँ पर जो हॉर्टिकल्चर वैरायटीज़ है जनरली वो है कैम्पोलिना लीन, कैम्पोलिनेसी बहुत ही बेल फ्लावर जिसे कहते हैं यहाँ पर। Campanula muralis major, the plant produce large में बेल शेप्ड, तो बेल शेप्ड यहाँ पर अगर हम बोलें तो घंटी के आकार के यहाँ पर जो यहाँ पर जो फ्लावर हैं वो जनरली प्रोड्यूस करते हैं और एक्शन शो करते हैं यहाँ पर रॉकरी में। तो ये था गाइज यहाँ पर ग्राउंड कवर प्लांट्स। और जो जो गाइज मैंने यहाँ पर जो छोड़े हैं जनरली आप उन्हें जब मैं आपको पीडीएफ दूंगा टेलीग्राम में तो जनरली इसको एक थोड़ा ओवरव्यू आप ले सकते हैं। वैसे इतना खास नहीं इसमें, पर थोड़ा एडिशनल मैंने डाटा दिया है आपको। नेक्स्ट है आपका इंडोर पॉटेड प्लांट। तो इंडोर पॉटेड प्लांट की अगर हम बात करें तो जनरली ये हाउस प्लांट है, इंडोर प्लांट जिसे कहते हैं हम। तो जो जैसे कि मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में यहाँ पर इतनी जगह नहीं होती है, ये ये थोड़ा वेस्टर्न एरियाज़ में ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पर फ्लैट वगैरह ज़्यादा होते हैं। तो उस दौरान यहाँ पे जो थोड़ा सा वरांडा मिलता है और तो थोड़ा सा जो बालकनी मिलती है उसमें जो प्लांटिंग की जाती है वो जनरली हाउस प्लांट्स होते हैं, इंडोर पॉटेड प्लांट्स होते हैं। तो लेस कॉस्टली होता है यहाँ पर और थोड़ा सा जो व्यू है, व्यू एंगल थोड़ा सा बढ़ा देता है इंडोर पॉटेड प्लांट। तो यही बात की गई है यहाँ पर जनरली, ये आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो इंडोर पॉटेड प्लांट्स हैं वहाँ पर वो कहाँ कहाँ पे रखे जाते हैं वो आपको ध्यान देना है। ओपन जोन में जनरली यहाँ पर रखे जाते हैं। This is available in roof terrace. अगर टेरेस है, अगर आप बहुत ही यहाँ पर फ्लोर में रहते हैं, अपर फ्लोर में, तो वहाँ पर टेरेस में आप रख सकते हैं। This zone is very warm specially during summer in inland plains. तो वार्म हो जाता है जनरली, बहुत गर्मी रहती है जब यहाँ पर समर के सीजन में। Plant like agave cacti which can tolerate reflected heat can be selected for the above purpose. तो यहाँ पर जो एगेव और कैक्टी है वो जनरली इस यहाँ पर रीजन के लिए सूटेबल है। Shade of a tree in front of house. तो हाउस यानी कि घर के आगे अगर कोई पेड़ वगैरह है तो उसकी छाया के लिए यहाँ पर जो पौधे हैं वो जनरली यूज़ होते हैं। Such places near the eastern side of the building may be consider for growing certain house plant which can easily come up under shade.
जो most of the foliage plant है वो है क्रोटॉन, एरेंथीमम, ड्रैकना, एस्परेजस, ये प्रेफर किए जाते हैं पॉटेड प्लांट इस एरिया में। वरांडा की अगर हम बात करें तो this area normally get only diffuse light and the air environment is also good. ये बहुत ही यहाँ पर सोफेस्टिकेटेड है, यहाँ पर बहुत ही अच्छा इन्वायरमेंट है और लाइट भी थोड़ा मतलब जो एवरेज है वो बहुत ही अच्छी मानी जाती है और ये बेस्ट है यहाँ पर प्लांट के। The plant best suited for growing in verandas are Levistonii, Erica lutescens, ferns और बेगोनियस बहुत ही अच्छे यहाँ पर प्लांट्स हैं। तो गाइस क्वेश्चन सीधे सीधे बन सकता है कि यहाँ पर ऑप्शन दे दिए जाएंगे which are suitable for the veranda of a house. तो यहाँ पर अगर बेगोनिया या फिर फर्न्स, ल्यूटिसन और लिविस्टोनिया से कोई भी होगा तो उसको आपको टिक करके आगे बढ़ जाना है। नेक्स्ट है आपका लिविंग रूम, ड्राइंग रूम। तो जनरली जो ड्राइंग रूम होता है वहाँ पर भी आप यहाँ पर जो प्लांट्स है indoor out indoor potted plant वो भी लगा सकते हैं। We can keep the plant either near the window और अवे फ्रॉम it. Generally जो खिड़की है यहाँ पर, जो हाउस है यहाँ पर, अगर ये बेडरूम है आपका, अगर खिड़की है यहाँ पर तो खिड़की के सामने जनरली आप इसको लगा सकते हैं, यहाँ पर रख सकते हैं। और कुछ यहाँ पर जो प्लांट्स हैं उनको देख लेते हैं, जेब्रिना, सेडम, मेसमड्रेटम, ये भी प्रेफर किए जाते हैं लिविंग रूम, ड्राइंग रूम के लिए। कुछ डेकोरेटिव फॉलिज प्लांट की अगर हम बात करें तो ये है यहाँ पर Dieffenbachia, Brassia, Aglaonema, Alocasia, Dracaena, ferns, Maranta, alpines, Ficus variety, Oxalis, palms, Anthurium और सिकिफेरा। ये आपको एग्जाम्पल के थ्रू याद रखना है। हैंगिंग बास्केट की अगर हम बात करें तो जनरली यहाँ पर अगर हम फ्लैट वगैरह में देखें तो बैल्कनी होती है, तो उसमें आप जनरली यहाँ पर एक हुक टाइप का लगा सकते हैं और हैंगिंग बास्केट इस तरीके से यहाँ पर हैंगिंग बास्केट यहाँ पर जो गमले हैं उनको लगा सकते हैं। तो कुछ यहाँ पर वो दी गई है यहाँ पर कौन कौन से जो प्लांट्स हैं वो इसके लिए सूटेबल है। यहाँ पर फिटोनिया है, ट्रस्केंसिया है, फर्न्स, सेलेगेनेला है, क्लोरोफाइटम है, एपिस्किया है, बेगोनिया है, मनी प्लांट्स है, पेपरोमिया है, होया है, पिलिया, ऑर्चिड और पेलेक्रेंथस। फ्लावरिंग प्लांट्स की अगर हम बात करें तो है African violets, orchid, Episcia, flowering begonia, Impatiens, calla और सफेथीफाइलम। क्रीपर्स की यहाँ पर बात करें, क्रीपर्स जो जनरली क्लाइंबर्स हैं, मनी प्लांट है यहाँ पर जो जनरली जिन्हें थोड़ा जो एड चाहिए रहती है यहाँ पर जो दीवार या फिर किसी तार वगैरह की, जो क्लाइंबर्स टाइप के होते हैं वो जनरली क्रीपर्स। जो money plant, Passiflora tricolor, Philodendron, Piper और syngonium, vanilla, cissus, hedera helix और होया जनरली क्रीपर्स की उसमें आएंगे। तो इंडोर जो प्लांट है वो बेस्ड ऑन लाइट रिक्वायरमेंट, कितनी लाइट उन्हें चाहिए उन बेस पे यहाँ पर जनरली चार कैटेगरी में आपको कैटेगराइजेशन मिलेगा। यहाँ पर low, medium, high, very high. जो लाइट की इंटेंसिटी है उनको जनरली लक्स में यहाँ पर मेज़र किया जाता है। तो उस हिसाब से यहाँ पर जनरली जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है यहाँ सेवन फिफ्टी लक्स, तो उस हिसाब से यहाँ पर लो है और यहाँ पर थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पर मीडियम और हाई है, हाई है यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड से फाइव थाउजेंड और जो टेन थाउजेंड है वो वेरी हाई है। तो एग्जांपल अगर हम बात करें तो peace lily, heart leaf, philodendron, cast iron plant generally low में आते हैं। मीडियम की अगर हम बात करें तो African violet, Boston fern, dumb cane medium में है। हाई की अगर हम बात करें तो weeping fig, English ivy, Schefflera ये हाई में है। वेरी हाई में hibiscus, rex, begonia, geranium generally ये प्लांट आते हैं। इन जनरल जो होते हैं the minimum light availability should be about thousand lux for twelve hour per day to maintain plant quality in indoor plants. तो यहाँ जो मिनिमम लाइट चाहिए यहाँ पर जो जनरली चाहिए रहती है वो थाउजेंड लक्स से रहती है यहाँ पर ट्वेल्व आवर के पीरियड में अगर हम बात करें इंडोर प्लांट के लिए। अब हम थोड़ी सी पोजीशन देख लेते हैं कि पोजीशन और प्लेसमेंट मतलब हम इंडोर हमने बात कर दी है इंडोर प्लांट की अगर हम बात करें तो बेसिकली हम रखें कहाँ, तो low, medium, high, very high की कैटेगरी में हम यहाँ पर प्लांट्स को रखे कहाँ वो जनरली देख लेते हैं। तो लो में यहाँ पर in northern exposure several feet away from eastern exposure. Medium की अगर हम बात करें तो ईस्टर्न की साइड होना चाहिए within several feet of light source, यानी कि जो लाइट सोर्स है उसके थोड़े से लगभग थोड़े से दूरी पे इसमें रहेगा मीडियम में। हाई में अगर हम बात करें तो अब near windows, glass door with western southern exposure, जो खिड़की के पास ही रख सकते हैं या फिर जो दरवाज़ा है जाके जहाँ से लाइट आए और थोड़ी जो फ्रेश हवा है वो उसको मिलते रहे। वेरी हाई में यहाँ पर इन सन रूम, ग्रीन हाउस में आप जनरली रख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो लाइट रिक्वायरमेंट, हमने आपको कहा है कि low light, medium, high, very high, तो इस हिसाब से यहाँ पर जो प्लांट्स है जो इसमें कैटेगराइजेशन होते हैं तो जनरली वो देख लेते हैं। यहाँ पर कॉमन नेम जनरली मैं बता रहा हूँ आपको, बॉटनिकल नेम आप देख लीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा टेलीग्राम में। तो सिल्वर एवरग्रीन है, सिल्वर किंग एवरग्रीन है, Chinese evergreen, cast iron plant, variegated cast iron plant, parlour palm, golden pothos यहाँ पर जनरली लो लाइट में आएगा। और है यहाँ पर marble queen pothos, split leaf philodendron, snake plant और सेंसिवेरिया यहाँ पर जनरली लो लाइट में है। मीडियम की अगर हम बात करें तो है मीडियम की जहाँ पर हम बात करें तो थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड लक्स यहाँ पर है। Silver vase, plume asparagus, spongy asparagus, fern asparagus, gold dust plant, schefflera, dwarf schefflera, fishtail palm, bamboo plant, spider plant, grape ivy, giant dumb cane, spotted dumb cane.
जनरली मीडियम में आते हैं। थोड़ा और प्लांट यहाँ पर वो देख लेते हैं। False aralia, strip dracaena, corn plant, gold dust dracaena, red marginal dracaena, ribbon plant, Japanese fatsia, weeping fig, Indian rubber plant, middle leaf fig, ये जनरली आते हैं। हाई की अगर हम बात करें तो ये है फिफ्टीन हंड्रेड से टेन थाउजेंड लक्स। यहाँ पर एलोवेरा जनरली आता है, Joseph court, zebra plant, Norfolk Island pine, pony tail palm generally इसमें आते हैं। तो गाइज ये है यहाँ पर। और मेथड्स की अगर हम बात करें तो जो इंडोर गार्डनिंग है उसमें फॉलोइंग मेथड्स यहाँ पर आते हैं। हैंगिंग बास्केट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बालकनी के आगे इस तरीके से यहाँ पर हुक में यहाँ पर जो जनरली जो प्लांट है वो गमलों को थोड़ा हैंगिंग यानी कि झूले झूलेदार आकार में हैंगिंग बास्केट लगाया जाता है। विंडो बॉक्सेस की हम बात करेंगे यहाँ पर। टेरेरियम, जैसे मैंने सबसे पहले जो वीडियो है उसमें आपको टर्मिनोलॉजी में टेरेरियम पूरे डिटेल में बताया था, आप वहाँ देख सकते हैं। Miniature gardening, vertical gardening for indoor, bonsai for indoors, ये भी मैंने आपको पढ़ाया है। तो गाइज ये था पहला लेक्चर यहाँ पर indoor and outdoor potted plants का। और यहाँ पर जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें आपको potted plants, outdoor potted plants, कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉटेड प्लांट्स आपको बताया जाएगा। इस हिसाब से अभी ये पहला लेक्चर है और दूसरा लेक्चर इसके बाद आएगा। तो ये था आज का सेशन गाइज, आई होप आपको बहुत अच्छा लगा। लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। और make sure to subscribe and follow me on Telegram.